स्वागत है आपका अपने YouTube channel N के क्लासेस पर। दोस्तों, आज इस वीडियो में परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। जी हाँ दोस्तों, ऐसा प्रश्न जो आपके पेपर में कई बार आ चुका है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को दिल से सब्सक्राइब कर, प्यारा सा कमेंट कर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथियों, जो प्रश्न है राम वृक्ष बे रामवृक्ष बेनीपुरी जी का साहित्यिक विशेषताएं लिखिए, या कि प्रश्न पूछा जाता है sahityik Parichay लिखिए। तो दोस्तों, जो पहले पेपर में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता था कवि परिचय, तो अब नए पैटर्न के आधार पर प्रश्न पूछता है sahityik Parichay या कि काव्यगत विशेषताएं या कि साहित्यिक विशेषताएं। तो नए पैटर्न के आधार पर आपको मैं इस प्रश्न का उत्तर बताऊंगा। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से जितने भी इंपॉर्टेंट कवि है, अन्य विषयों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको इस चैनल के माध्यम से आप तक प्रोवाइड कराया जाएगा। चलिए दोस्तों, फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को आप अभी भी लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। तो साथियों, सबसे पहले आपको रचनाएं का हेडिंग डालना है और रचनाएं में लिखना है गेहूं और गुलाब। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण रचनाएं हैं गेहूं और गुलाब। फिर इसके बाद आपको लिखना है चीता के फूल और तीसरा रचना है माटी की मूर्तें। बहुत ही सरल है, आपको दो रचनाएं अच्छे से कंठस्थ करना है। साथियों, पेपर में आपको अच्छे वर्डों के साथ सटीक शब्दों में लिखना है, क्योंकि आपका एक नंबर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आपको एक नंबर भी नहीं छोड़ना है और आपको नंबर तभी मिलेगा जब आप प्रश्न का सही एवं सटीक शब्दों में उत्तर देते हैं। तो तो साथियों, चैनल में बने रहिएगा, पूरा मैं सरल एवं सटीक शब्दों में उत्तर बताऊंगा। इसके आगे देख लीजिए साथियों, इसके बाद आपको साहित्यिक विशेषताएं लिखना है। पहला है राम बेनीपुरी जी की विचारधारा एकदम स्पष्ट है। जी हाँ दोस्तों, पहला विशेषता हो गया। फिर इसके आगे थोड़ी सी और लिखना है, वे अपनी बात विभिन्न उदाहरणों उदाहरणों, भावुक प्रसंगों और शक्तिपरक वाक्यों की सहायता से पाठक तक पहुंचा देते हैं। इस तरह से लिखना है, बहुत ही सरल है, सटीक शब्दों में है, आपको इस तरह से लिखना है। फिर इसके बाद उनकी रचनाओं में समाज सुधारक और राष्ट्र उत्थान का स्वर है। उनके निबंधों में विचार, कल्पना और भावना का अद्भुत समान सामंजस्य है। फिर इसके बाद चौथा लिखना है, उनके लेखन में देश और समाज के विकास की इच्छा दिखाई देती है। इस तरह से आपको लिखना है, बहुत ही सरल है, इम्पोर्टेंट है। दोस्तों, जो पहले आपसे कवि परिचय पूछा जाता था, उस कवि परिचय के आधार पर इसके पहले भी मैं आपको इसका वीडियो दे चुका हूं। लेकिन जो अब प्रश्न पूछता है साथियों, तो पैटर्न चेंज है। अब आपसे साहित्यिक विशेषताएं पूछा जाता है, तो इस तरह से आपको दो रचनाएं और साहित्यिक विशेषताएं लिखना है। अगर आप पहले जैसे रचना लिखते हैं, भाव पक्ष, कला पक्ष, और अगर आपसे साहित्यिक विशेषताएं पूछता है तो आपको नंबर नहीं मिलेगा। तो साथियों चैनल में आप बने रहिएगा। नए पैटर्न के आधार पर सभी कवियों का मैं आपको कवि परिचय आप तक प्रोवाइड कराऊंगा, अन्य विषयों का भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपको बताऊंगा। तो नेक्स्ट वीडियो के साथ जल्दी मिलेंगे साथियों। जय हिंद, वंदे मातरम।